karan johar अपनी rocky aurranikipremkahani फिल्म को बहुत प्रमोट कर रहे हैं। फिल्म के स्टारकास्ट और करण के ग्रुप के जितने भी लोग हैं वो भी इस फिल्म का बस कम नहीं होने दे रहे हैं। कल ये फिल्म रिलीज हुई और कल ही karan johar ने इस फिल्म की सक्सेस पार्टी भी रख दी, जबकि पहले दिन के कलेक्शंस भी नहीं आए। karan johar सीधी सी बात है, अपनी फिल्म के आसपास कोई नेगेटिविटी नहीं चाहते हैं और हर कोशिश कर रहे हैं कि rocky aurranikipremkahani का बस फर्स्ट वीकेंड तक बना रहे ताकि कलेक्शंस अच्छे हो जाए। लेकिन करण की खुशी में अब कलंक लगा दिया है कंगना रनौत ने। कंगना रनौत ने karan johar की फिल्म rocky aurranikipremkahani को बुरी तरह स्लैम किया है और karan johar को कॉल आउट किया है और कहा है कि तुम अपने आप को बॉलीवुड इंडस्ट्री या इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के फ्लैग बियरर बताते हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए नौवीं बार Same फिल्म बनाने के लिए। कंगना रनौत ने यह भी कहा कि karan johar ने इस फिल्म में 250 करोड़ रुपया लगाया है। इतना बड़ा पैसा कई लोग टैलेंटेड हैं जिन्हें नहीं मिल रहा है और करण ने इतना पैसा वेस्ट किया है। कंगना रनौत ने यह भी कहा है कि इंडियन ऑडियंस को अब ये फिल्में नहीं देखनी है। इंडियन ऑडियंस को ओपेनहाइमर जैसी फिल्में देखनी है जिसमें न्यूक्लियर बॉम्ब की बात हो रही है। ये फिल्म अच्छा कलेक्शन भी कर रही है। जहां लेवल इंडियन ऑडियंस का इस तरह की फिल्मों तक बढ़ गया है, वहीं ये karan johar अभी तक सास बहू का रोना धोना वाली फिल्में बना रहा है और वो फिल्में बनाने के लिए भी ये 250 करोड़ लगा रहा है। कंगना रनौत ने आगे karan johar को ये भी कहा कि टाइम और फंड्स वेस्ट करने के बजाय तुम इंडस्ट्री से रिटायर हो जाओ और नए टैलेंट को चांस दो फिल्में बनाने का। साथ ही कंगना रनौत ने ranveer singh को भी कॉल आउट किया है और कहा है कि karan johar के पहनावे को कॉपी करना बंद करो, जोकर लगते हो। पुराने जमाने के जो एक्टर्स थे dharmendra, विनोद खन्ना, उनकी तरह ड्रेसअप करो, तब तुम्हें ऑडियंस सीरियसली लेगी, वरना ऑडियंस तुम्हें जोकर ही कहेगी। कुछ इस तरीके से कंगना आज बुरी तरह भड़की है karan johar और उनकी फिल्म rocky aurranikipremkahani पर, जहां अक्सर लोग इंडस्ट्री में दूसरों की फिल्मों के बारे में बुरा बोलने से डरते हैं, घबराते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि जब हमारी फिल्में रिलीज होगी तब सामने वाले हम पर अटैक करेंगे। वहीं कंगना ने ये बात कहकर वाकई में एक बोल्ड कदम उठाया है। आपकी क्या राय है? कंगना रनौत ने rocky aurranikipremkahani के बारे में जो कुछ कहा है वो सही कहा है। आपको बता दें कि ये फिल्म थिएटर में एक बड़े लेवल पर रिलीज की गई है और फिल्म के टिकट्स भी बेहद महंगे मिल रहे हैं।